ड्राइफूट सेहत के लिए कितने फायदेमंद होते हैं ये हमें आपको बताने की जरूरत नहीं है मखाना इनी ड्राइफूट में से एक है मखाना को कमल का बीच कहा जाता है ये है एक स्वाधिष्ट और पोस्टिक खाद्य पधार्थ है इसे फास्ट नट, कमल बीच और गोरगा नट जैसे कई नामों से जाना जाता है मखाने को बिना गर्म किये भी खाया जा सकता है या फिसे भून कर भी खाया जा सकता है आयरुवेद के अनुसार मखाना उम्र बढ़ने के लक्षणों को कम करने के लिए एंटी अक्सिडेंट से भरपूर होता है यह बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करने का काम करता है इसमें केलसियम प्रेचुर मातरा में होता है और यह जोडों के दर्द में काफी फायदेमन होता है तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको मखाना खाने के बहतीन फायदे बताने जा रहे हैं लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपको हमारे यह वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो चली वीडियो को सुरू करते हैं इसलिए दिल से जुड़ी वीमारियों के मरीजों को कम से कम एक मुठी मकाने का सेवन जरूर करना चाहिए नमब थ्री पाचन में सुधार मकाना एंटी अक्सिडेंट से भरपूर होता है जिसे हर उम्र के लोग आसानी से पचा लेते हैं इसके अलावा फूल मकाने में केसेले गुन भी होते हैं जिसके कारण यह दस्त से राहत दिलाता है और भूख बढ़ाने में सहयक होता है नमब फूर किड़नी की मजबूती चुकि फूल मकाने में मिठास बहुत कम होती है इसलिए यह तिली को डिटॉक्सिफाई करता है किड़नी को मजबूत बनाने और खून को सबस्त रखने के लिए नियमित रूप से मकाने का सेवन करें मास पेस्यों की मजबूती के लिए भी मकाना खाना बहुत फायदेमन होता है अगर आपकी मास पेस्यों समय समय पर सक्त हो जाती है तो आपको नियमित रूप से मकाना खाना सुरू कर देना चाहिए तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आज की इस वीडियो में आपको मकाने के ये फायदे काफी पसंद आये होंगे तो अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी जानकारी पूर लगे तो वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्याल लगें जैहिन जैभारत